हेलो प्रेंज, कैसे हैं आप सब मैं हूं संगिता और मैं अपने चनल में आप सभी कर्षोगत करती हूँ तो आप देख सकते हैं कि कल वर्ट सावेत्री है तो उसकी पूजा की तयारी रात से कर रहे हैं और यहां पर सारे परिवार के राग बैठे हैं यह मैं हूं पुजा कि थाल में कुमकुम, सिंदूर, चंदन, पीला चावल सफेच, ये कल की पुजा के लिए तैयारी करे हूं, ये बेशन के उसके बूत रेल खोड़ा, ये मूती बना हूं, गोली, हाँ, ये क्या बना रहे हैं, चुटा-चुटा गोली, चुटा-चुटा गोली बना ल इसमें लगाएंगे, इसमें पसाइंगे, इसके बड़ पजा कर दिखाओंगे, ये क्या कर रहे हैं, ये ना बेशन का मूती गुना रहे हैं, इसको कलवट सावित्र की दिन ये चढ़ाते हैं, इसमें बारा मोती है, एक, तू, तीन, छार, पार, छे, साथ, आट, नौ, दस इसके रहा बारा, ये सब गिंती बारा कही रहता है, ऐसा हम लोग बारा बारा बनाएंगे, मैं पुझा करूँगी, तू, मेरा बारा रहेगा, मेरी दीदी कब पुझा करेगी, तू, उसका बारा रहेगा, अनाते कितने सारे बन चुके हैं, ये सब पुझा में काम आएने क तेर में पका लिया है तल लिया है इसको कर भोग चड़ाएंगे तो यह गिंती में बारा बारा है बारा मेरी दीदी के लिए बारा मेरे दीदी यह देखे फ्रेंड्स, यहां पर हम कच्चे चने भीगा कर रखे हैं और यह हैं पूरी काटा, पूरी बन रहे हैं और यह देखे मेरी देडि यहां पर पूरी तल रहे हैं और भोग प्रशाद चड़ाने के लिए पूरी और गुल्गुला भजिया बनाएंगे और ये है गुलगुला भजिया और ये पूरी ये देखे फ्रेंड्स मेरी दीदी तैयार हो चुकी है मन्दिर जाने के लिए और मैं एक बार आपको पूजा किसमागरी दिखा देती हूँ ये फूल है और ये रेहन है चावल से बनता है और आगे मैं इधर दिखाती हूँ यहाँ पर मौली धागा है दो कच्चे धागे की गड़िया है और ये गले में पहनने के लिए धागे है जिसको पूजा करने के बाद हम लोग पहनेगे और पीला चावल है कमल के फूल है और दूद दही और ये है कलश और ये हमने जो रात को बनाया था ना वो पीले मुती का जो ये है पीला मोती पीरोते हैं और पूजा करते हैं इसका ये हम लोग बारा-बारा की गिंती में अलग-अलग पॉलिथिन में अक्ली हैं दोनों बेहनों के लिए और ठैले में आम नारियर और सकरकन और भीगे हुए चने ये सब हैं तो अच्छा से दिखाई नहीं दे रहे हैं क्य में और में दीदी मंदिर जाने की तयारी कर रहे हैं तो यह देखिए यहाँ पर पूरा पूरा पूजा समागरी है यह सब ले करके हम लोग मंदिर की तरफ निकलते हैं तो आप सभी भी चलिए और यह देखिए हमारे घर के अंदर भी एक मंदिर है भोले नाजी का और यहाँ से हम लोग बाहर निकल रहे हैं और यह है स्ट्रे राम जान की मंदिर यहां पर पंडित जी ने पूजा स्थल पर यह वट वरिक्ष का छोटा सा पौधा लगा दिया है और यहां पर मैं रंगोली डाल रही हूँ मैं और मेरी दीदी दोनों ही डाल रहे हैं रंगोली डालने के बाद हम लोग यहां पूजा स्टार्ट करेंगे और यहाँ पर पंडिजी बैठे हुए है जो यहाँ पर हम लोग को बता रहे हैं कि ऐसा ऐसा करना है करके यहाँ पर दीदी जो वट वरिक्ष के जो पत्ते होते हैं उसमें सावित्री और सत्यवान के चित्र बना रहे हैं ये देखिए जो रेहन लाये थे उसी से बना रहे हैं इसके बाद इसका हम पूजा करेंगे और ये है हमारा वटवरिक्षुट मतलब छोटा सा पौदा है यहाँ पर दिदी ने गौरी गणेश की मुर्ती छुटी सी रखी हुई है और करश की स्थापना की है तो उसकी पूजा हम लोग कर रहे हैं आप एक बार पूरे श्रे राम मंदिर को देख लीजिए दिदी अब वट व्रिक्ष की पूजा कर रही है मतलब पौधे की पूजा कर रही है यहाँ पर जो बेसन की मूती बना कर हम लाए थे बारा बारा राहर इसमें काड़ी में उसको हम लोग व्रिक्ष के मतलब पेड की नीचे रख रहे हैं फिर हम लोग पूजा स्टार्ट करेंगे कि यहाँ पर गोरिक ने उसकी पूजा करने के बाद कलश की पूजा करने के बाद यहां पर संसर्ट्यवान और शावितरी की जो हमने चित्र बनाये थे उसकी पूजा करने करके श्रिंगार का समान हमने चड़ाया और यह देखिए यहां पर बेड़ पत्र और फूल है उसको भी हमने चड़ाया और यहां पर हम लोगों ने भीगे वे जो चने लाए थे आम और सकरकंद लाए थे उसको 12 दोल्य में रखेंगे यहां पर हर पूजा की समाग्री मतलब पूजा की जो भोग प्रशाद है वो इसकी संख्या 12 ही होती है वट सावित्री पुजा को बर्साइद भी कहते है अब दिदे आरती की तैयारी शुरू कर रही है अब इसके बाद हम लोग आरती करेंगे उसके बाद मैं कथा पढ़ूंगी वट सावित्री कथा सत्यवान और सावित्री की कथा है ज मिल सावित्री का क्ला जित्री के अग पूजा पूरी हो चुकी है अब हम लोग कच्छी धागी कच्छा धागा लेकर के वह जो वटब्रिक्ष है उसमें बान करके हम लोग बारा भार फेरी लगाएंगे काने अप्राप बारा भार बार फेरी लिगा शाया है तोकी है अब हम लोग बाता है मतार के वहाओ यूञा है दोनें लोगद है उसमें पाद पल्छी रहार है दागा बानना कम्प्लीट हो गया है अब इसके बाद मैं प्रणाम करके हम दोनों भेहन प्रणाम करके यहां पर बैठेंगे उसके बाद मैं वाट सावित्री कता कहूंगी यहां पर शार्दा मैं कमंदीर है और साइड में थोड़ा सा जगह है जहां पर छटी-छटी पेड़ पोधे लगे हुए है जुको भी फूजा करने आए है बेटा वाव थीक अच्छा अब हमारा पूजा पूरी तरीके से कंप्रेट हो गया है अब हम प्रणाम करके भूले बाबा के तरफ जल चलब जढ़ाने के लिए जाएंगे अब है अब है अब है अब है अब है अब है एक बार मैं आपको मंदिर दिखा देती हूं यह देखिए यह भोले नाजी का मंदिर है और इधर अंदर के तरफ श्रे राम जानकी जी की मुरतियां है और यह शावदा मईय है और यह हमारे पंडित जी है और यहाँ पर मैं और मेरी दीदी जो सत्यवान और सावित्री बनाये थी जो पत्ते में उसको अपने सीर पर लगा रहे हैं क्योंकि पंडित जी ने कहा कि इसे सीर पर लगाते हैं और सत्यवान सावित्री में जो यह पीला धागा हमने जो चड़ाया था उसको गले में डाल रहे हैं इसको गले में डालके रखना होता है पूजा के बाद इसके बाद हम लोगों ने जो सक्कर पानी लाये थे मतलब सरवत लाये थे उसमें हम पंडित जी को दे रहे हैं उसके बाद हम लोग बारा चना और कच्चा चना और वट कबीच लेकरके उसको बारा बार पीएंगे उसको मतलब चने को ऐसी पानी के साथ लेंगे फिर चना को प्रशार लेने के बाद पंडित जी को प्रणाम करके हम लोग पहार की तरफ निकलेंगे मैं आपको शार्दा मैया की मुर्ति दिखाती हूँ यह हमारे घर के साइड में शार्दा मैया का मंदिर है और यह संतोसी माता का मंदिर है संतोसी मैया है यह अब हम लोग घर की तरफ निकल रहे हैं हो गया पूजा हाँ हो यह पूजा इसकोड रहे बाई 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 नहीं मतलब हम लोग सावित्री का पूजा करके आगए मंदिर से अगर आपको यह व्लॉग अच्छा रगा हो तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब और कमेंट से रुकिजे अब अगर बाई बाई नहीं मतलब इसक्राइब नहीं मतलब इसक्राइब